हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर एम पी मंडल, औषधीय विशेषज्ञ, बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर। मैं आज छत पर लगे हुए गमले में औषधीय सब्जी एवं अन्य पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि गमले में आप खेती फसल चक्र से ही करें। जब खाली समय बचे तो सी, सीजन के अनुसार बीज ज़रूर लगा दें। उससे क्या होगी कि आपको सालों भर कुछ न कुछ गमले से आमदनी होते रहेगी या फसल आपको मिलते रहेगा। एक गमले में मात्र पाँच किलो मिट्टी ही डाले जाते हैं। हर गमले में हर तरह की प्लांट मैं लगाया हुआ हूँ। जैसे एक गमला में है प्याज, स्वीट पोटैटो और करी पत्ता। दूसरे गमला में है प्याज एवं मिर्चाई। तीसरे गमला में है एलोवेरा एवं भिंडी एवं प्याज। चौथे गमला में है एलोवेरा और प्याज। इस तरह से हर गमले में हर तरह के पौधे लगे हुए हैं। यहाँ तक कि एक गमले में बैंगन और प्याज भी लगा हुआ है। ऐसे प्याज जो सड़ चुका था लेकिन उसमें अंकुर आ गया था, मैं उसी प्याज को लगाया हूँ। उसको लगाने के बाद ये इसका पौधा तैयार हो गया, जिससे कि खाने लायक हो गया और कभी करीब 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 सभी पौधे यूज हो चुका है। अब मैं प्याज की विशेषता के बारे में, उसके औषधीय गुण के बारे में बताना चाह रहा हूँ। प्याज एक कंदीय पौधा होता है, जिसमें कि आयरन, कैल्शियम, विटामिन सी पाया जाता है। प्याज क्या करता है कि ये रक्तवर्धक का काम करता है। प्याज पित्त रोग, शरीर में दर्द को ठीक करना एवं सूजन की जगह पुलटिस लगाना इत्यादि इसका काम है। प्याज सेहत और खूबसूरती का खजाना माना जाता है। प्याज में sodium, potassium, vitamin A, vitamin C, vitamin E पाया जाता है। दांतों को स्वस्थ रखने में प्याज काफ़ी मददगार होता है। प्याज खाने के तुरंत बाद दूध नहीं पीना चाहिए। इसका साइड इफ़ेक्ट खुजली, एक्जिमा, सोराइसिस जैसी बीमारी हो सकती है। प्याज ज़्यादा भी खाने से आपको नुकसान पहुंचाएगा, जैसे पेट में गैस बनना, वोमिटिंग होना, जलन की बीमारी होना इत्यादि हो सकती है। अब देखिए, इसमें मिर्चाई का पौधा जो लगा हुआ है उसमें कली भी आ चुका है और इसका जो है मिर्चाई जो है ये खाने से फेफड़ों के कैंसर का खतरा कम हो जाता है। चर्म के लिए फ़ायदेमंद होता है और अगर कहीं किसी जगह शरीर में दर्द हो, मिर्चाई खाने से दर्द घटता है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन को भी दूर करता है। इसमें आयरन की मात्रा होती है, जिससे कि हेमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ बढ़ जाती है। इसमें विटामिन सी अधिक पाया जाता है, जिससे कि अन्य विटामिन को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। मिर्चाई में कई तरह के पोषक तत्व तो पाए जाते हैं, जैसे vitamin A, vitamin C, iron, potassium, protein, copper, carbohydrate पाए जाते हैं। दोस्तों, आपने गमल गमले में लगा हुआ पौधे को आपने गौर से देखा और मेरे व्याख्यान को अच्छी तरह से सुना। धन्यवाद।